गोतम उद्ध के दस अन्मोल विचार नमर एक घरना को घरना से खत्म नहीं किया जा सकता है बलकि इसे प्रेम से ही खत्म किया जा सकता है जो की एक प्राकतिक सत्य है नमर दो जो बीत गया उसमें नहीं उलजना चाहिए और ना ही भविस्य को लेकर ज़्यादा चिंतित रहना चाहिए बलकि हमें वर्तिमान में ही जीना चाहिए यही खुसी से जीने का रास्ता है नफरत से नफरत कभी खत्म नहीं हो सकती नफरत को केवल प्यार द्वारा ही समाप्त किया जा सकता है यहाँ एक प्राकतिक सत्य है नबर चार वहाँ जो पचास लोगों से प्रेम करता है उसके पचास संगट है वो जो कि किसी से प्रेम नहीं करता उसके एक भी संकट नहीं है नबर पाँच आप चाहे जितनी भी किताबे पढ़ ले कितनी भी अच्छे प्रवचन सुन ले उनका कोई फाइदा नहीं होगा जब तक कि आप उनको अपने जीवन में नहीं अपनाते नमबर च्छे आपके पास जो कुछ भी है उसे बड़ा चड़ा कर मद बताईए और नहीं दूसरों को इस्या कीजिए नमबर साथ किसी विवाद में हम जैसे ही क्रोधित होते हैं हम सच का मार्ग छोड़ देते हैं और अपने लिए पिरियास करने लगते हैं नमबर आट जैसे बिना आग के मौमबत्ती नहीं जलती ठीक उसी पिरकार बिना आध्यात्मीक ज्यान के इंसान नहीं रह सकता है नमबर नो स्वास्थ सबसे बड़ा उपहार है संतोस सबसे बड़ा धन है वफादारी सबसे बड़ा संभंध है नमबर दस बिना सेहत के जीवन जीवन नहीं है बस पीडा की एक इस्थती है मोद की छवी है